सुश्वागतम माराज ग्रिश्मकाल का प्रभाव गर्मी का ऐसा प्रभाव है कि केले घर लाते ही और अगले ही दिन आदे से ज़्यादा केले जो नीचे की तरफ ही वो पक करके बेकार हो जाते ही एक बड़ा शरल उपाय है तीन दिन की गारेंटी में ले लेता हूं माराज अकबार को शादे पानी से गीला करकर के नल के पानी से गीला करकर के और उपर डंठल पर ऐसे लपेड़ दें जैसे हम शर्दियों में मफलर मुपर लपेड़ लेते हैं माराज और पूरी तरीके से डंठल को ढख दी जो यहाँ पर जो नियम है जो यहाँ पर विज्ञान है कि जब यह पेड़ पर टंगा होता है तने से जुड़ा होता है केला तने से जो है पानी प्राप्त करता है और कभी भी पेड़ पर लगा हुआ केला महाराज कभी पकता नहीं है अधिक नहीं पकता, उसी प्रकार से, शमान रूप से हमें केले को यहां ब्रहमित करना है, यह गीला जो आप देख रहे हैं, अखवार यह इसको धुका देकर के गीला रखता है, और केले को लगता है, जैसे यह पेड़े से ही तंगा है, तो अत्रिक्त नहीं पकेगा, जब य गीला कर दी, बड़ा शरल तरीका है, बहुत बहुत आशिरवाद, बहुत बहुत धन्यवाद,